आज हम लोग शाही पनीर बनाएंगे घर पे रेस्टोरेंट स्टाइल में यूजिली हम लोग कन्फूज हो जाते हैं कि शाही पनीर और बटर पनीर में अंतर क्या है और मेरे चटरों कैसे हो आप आज के वीडियो में हम लोग बनाएंगे शाही पनीर की रेसिपी रेस्टोन स्टाइल में वैसे बटर पनीर जो होती है वो थोरी और मसाले दार रहती है और थोरी चटाके दार रहती है और शाही पनीर थोरी से सिंपल ज़ादा रिच और थोरी से क्लासी रेसिपी है आप देख सकते हो एकदम सिल्की बनी है हम लोग के शाहिख पनीर इसका फ्लेवर भी बहुत ज़ादा बढ़िया है और एकदम रेस्टुरेंट स्टाइल में बनेगी तो रेसिपी शुरू करें क्या रेसिपी शुरू करते हैं दोस्तों यह सारे जो इंग्रेडियंट से एकदम सिंपल है मैंने सभी एक लिस्ट बना कर नीचे लिख दी है तो आप रेसिपी बनाने से पहले वो जरूर पढ़ लीजेगा अब फटा-फटे कढ़ाई गरम करते हैं और यह गरम कढ़ाई में हम ल अच्छा आएगा इसी के साथ में यहाँ पर हैना प्यास भी डाल रहा हूं मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइस की प्यास इस्तमाल करे हैं सभी को एकदम बड़ा-बड़ा काटा ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको उसको एकदम पतला काटना हो इसको शाही और एकदम रिच ब बड़िया फ्लेवर के लिए शाही जीरा डालेंगे आदा चम्मच के आसपस ठीक रहेगा अगर आप लहसुन और अद्रक खाते हो तो आप बिल्कुल डाल दीजेगा अगर नहीं खाते हो तो छोड़ दीजेगा मैंने यहाँ पर चार कलिया लहसुन की एक चम्मच नमक और साथ में एक इंच अद्रक कर टुकडा डाला है तो बटर पनीर मसाला तो थोरी जादा मसालेदार होती है यह वाली थोरी कम मसालेदार रहती है क्योंकि इसमें खड़े मसाले डाले जाते है और फिन निकाले जाते है मैंने यहाँ पर एक इंच दालचीनी दो हरी इलाइची तीन पीस लॉंग, एक काली इलाइची, ये सब कुछ लिया है, साथ में एक चक्रफुल भी है, इन सभी को इसमें डाल दूआ, साथ में एक दो बड़े चिम्मच जितना बटर डाल दूआ, इसको मिक्स कर लेंगे हम लोग, और साथ में हलका सा पानी डाल कर इसको पकाएंगे जो स्टेप है इसमें, बस उबालने का है दोस्तों, आपको अभी टेमाटर को गलाना है, और साभी को एक साथ पकाना है अपने भी कभी देखा है कि यह गर प्यास को उबालते तो भहुत अच्छा क्रीमी फ्लेवर आता है और टेमाटर पूबालने से अच्छा फ्लेवर आता ही है छिलके भी निकल जाते है जिसके वाजे से अपनी जो ग्रेवी है वो एकदम अच्छे और सिलकी बनेगी तो editing के कमाल से हम लोग के जो टमाटर है वो भी गल चुके है और साथ में अपने प्यास भी पक चुके है आप देख सकते हो सब कुछ बढ़िया लग रहा है ये step में आपको 15-20 मिनिट लग जाएगी अगर आप high flame पर करते हो तो और जल्दी भी हो सकता है सब कुछ पक चुका है तो मैंने gas बंद कर दी है और फिर इसको ठंडे होने के लिए रख दिया है जब ये ठंडा हो जाता है तब आप एक mixi का jar ले लीजिए और ये mixi का jar में टमाटर प्यास डालने से पहले आपको जो खड़े मसाले वो निकालने है अगर आप साथ में इसको पीस दोगे तो फिर एकदम strong flavor आएगा मसालों का वो नहीं होना चाहिए इसमें तो मैंने याप पर सारे खड़े मसाले निकाल दिये है अब मैं अपने प्यास टमाटर को अपने mixi में डाल देता हूँ और फिर फटा-फट इसका हम लोग एक प्यूरी बना लेंगे प्यूरी एकदम soft और एकदम smooth बनानी है आपको गाड़ी प्यूरी मत बनाईएगा क्योंकि गाड़ी रहती है तो smooth नहीं बन पाती है तो डालना पड़े तो आप पानी डाल सकते हो यह लीजे दोस्तो हम लोग की जो प्यूरी है वो बिल्कूल तयार है और एकदम बढ़िया लग रही है तो अब हम लोग अपनी शाही पनीर को शाही करने के लिए इसमें से जो भी छिलका है या फिर जो भी छोटे-छोटे टुकडे है वो निकालने पड़ेंगे उसके लिए क्या करेंगे मैंने यहाँ पर एक छोटा पतीला लिया है पतीले के उपर मैं एक सूप स्ट्रेनर रख रहा हूँ या फिर एक छन्नी रख रहा हूँ इसमें से अपनी जो प्यूरी है वो पास कर देंगे इससे क्या होगा सारा जो भी मोटा मोटा छिलका है टमाटर का या फिर छोटे बहुत दाने जो है वो निकल जाएंगे हाथ से करिएगा बेटर रहेगा आपके पस अगर जाली हो तो आप जाली से भी इसको स्ट्रेन कर सकते हो तो लीजे दोस्तों हम लोग की जो ग्रेवी है या फिर प्यूरी है वो तयार हो चुकी है अब जो बाकी है वो है इसमें एक तड़का और इसको और रिच करने का स्टेप उसके लिए हम लोग क्या करेंगे फिर से कड़ाई गरम करेंगे मैंने वो ही कड़ाई को साफ करकर ले लिया है इसमें मैं फिर से बटर डाल दूँगा आप चाओ तो इसमें घी भी इस्तमाल कर सकते हो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी दो बड़े चमच के आसपस मैंने याप पर बटर डाला है जैसी बटर हलका सा गरम होता है हम लोग इसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर इसे बहुत ही बड़िया कलर आएगा मैंने यापर कश्मीरी वाली इस्तमाल करी है उसी के साथ में मैंने यापर हलकी सी हल्दी पाउडर और एक बड़ा चमच के आसपस हरा धनिया डाला है ये लीजे इसको अच्छे तरह मिक्स कर देंगे बहुत ही बड़िया लग रहा है कि नहीं हम लोग को तड़का तैयार है अब हम लोग इसमें पनीर डाल कर भून लेंगे मैंने आपर 200 ग्राम पनीर इस्तमाल किया है जो मैंने छोटा छोटा काट कर रखा है ये जो पनीर को भूनने का स्टेप है बटर में या फिर घी में बहुत ही बड़िया फ्लेवर ला देता है पनीर में और साथ में पनीर भी सॉफ्ट हो जाती है जिसके वेशे बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसको आपको बस दो मिनिट के आसपास भूनना है उसके बाद आप इसमें बाकी की इंग्रिडियन डाल सकते हो जैसे मैं अभी इसमें खोया डाल रहा हूँ पचास ग्राम के आसपास आपके पास अगर घर में खोया अवेलबल नहीं है तो आप है ना कंडेंस मिल्क भी डाल सकते हो या फिर मलाई भी डाल सकते हो मेरा बोलने का मतलब है आप मिठाई में डाल सकते हो या फिर अगर एक पेड़ा पड़ाओ दो पेड़े पड़े हो तो वो पेड़े भी डाल सकते हो यहाँ पर तो लिजिए अपना जो खोया है वो डालने के बाद अब हम लोग अपनी ग्रेवी डाल देंगे मैं ग्रेवी डालने के बाद एक बार मैं इसको मिक्स कर दूँगा क्यूंकि हम लोगे गैस थोरी हाई फ्लेम पर है और अब जो बचावा जो ग्रेवी है ना पतिले में वो भी निकाल देंगे हलका सा पानी डालकर इतनी बड़िया जो ग्रेवी बनाई है उसको वेस्ट चीनी भी डिनी डाली तो मैंने यहाँ पर है ना चीनी इस्तमाल करी है एक चमच के आसपास और नमक टेस्ट के हिसाब से दोनों डालने के बाद हम लोग इसमें हलका सा केसर भी डाल देंगे आप चाहो तो केसर डाल सकते हो ना चाहो तो मढ़ डालेगा लेकिन केसर का जो बहुत ही दा बड़िया लगता है शाही पनीर में इससे कलर भी अच्छा आए गई अब जो नेक्स्ट है इसको अच्छे तरह मिक्स करने और फिर इसको बाल पर लेकर आना शुरू में आप फ्लेम को हाई रख सकते हो हाई फ्लेम पर जब इसमें एक उबाल आ जाता है तब बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा मैंने यहाँ पर तीन चमच के असपास क्रीम डाली है क्योंकि यह पड़ा था घर में डिबा अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर देंगे और फिर हलका से उबाल लेंगे और हम लोग के घर में बनेवी शाही पनीर बिल्कुल तयार हो लेकिन इसका फ्लेवर अगले दिन बहुत ज़्यादा बढ़िया और हो जाता है मतलब आज अगर आपने यह बनाई है दूसरे दिन सुबह तो इसका फ्लेवर एकदम सुभानला हो जाएगा यह जो शाही पनीर है इसके साथ जो लच्छा पराठा होता है न थोरह सा पुदीने के साथ बना वह उसका मज़ा ही कुछ और है वैसे आप इसको नान के साथ भी सर्फ कर सकते हो वैसे अगर आपको लच्छा पराठा की रेसिपी देखनी है पुदीने के साथ तो मेरे को ब पूस्क्राइब लिखा आप बटन होगा उसको क्लिक करना उसके बगल में फिर एक घंटी आ जाएगी उसको भी एक बटन कर देना उससे क्या होगा आपके फोन में घंटी बजेगी जब भी मैं एक नया वीडियो डालू आज के लिए बस इतना ही बाई बाई